हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका PVRstudy में। तो बच्चों शाम के सात बज चुके हैं, आ जाओ जल्दी से फटाफट और हम शुरू करते हैं कक्षा नौ की एनसीईआरटी गणित। कोई भी बच्चा क्लास छोड़ के नहीं जाएगा, पूरा क्लास एंड तक देखना। और हम बहुत ही मज़ेदार तरीके से आज आपको पढ़ाने वाले। नया चैप्टर होगा त्रिभुज। क्या नाम है भैया चैप्टर का? त्रिभुज। त्रिभुज पढ़ेंगे आज आप लोग, ट्रायंगल जिसे बोलते हैं। कक्षा नौ की एनसीईआरटी गणित आपका छठा चैप्टर खत्म हो गया है। आप सबका बहुत दिन से इंतजार था कि सातवां चैप्टर पढ़ाया जाए, तो आज से सातवां चैप्टर शुरू होगा। संत भक्ति जी, आ, किरण और मुकेश, अंकिता सिंह, सुधांशु, आ, और कौन जुड़ा है भाई? आ, मोहित जी, सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने परिवार PVRstudy में। तो बच्चों ये बताओ मुझे आप लोग, <clears throat> क्या आप ये आकृति देख रहे हो, इसे पहचानते हो क्या है ये? किरण मौर्य जी बताइए, सातवां चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, इसे पहचानते हो आप लोग क्या है ये? ये क्या है जानते हो इसको? आ, सिमरन उदानी, शिवानी यादव, दिनेश कुमार, जवाब दीजिए क्या है ये? तो आज कुछ ऐसे ही हम लोग प्रैक्टिकल करने वाले हैं बाबू, ठीक है? क्या करेंगे आज हम लोग? प्रैक्टिकल करेंगे, बड़ा ही मज़ेदार प्रैक्टिकल करेंगे। ये है आपका चैप्टर सात। मैं थोड़ा सा मार्कर में अच्छे से भर देता हूँ इंक, जिससे बेहतर चले। आ, भाई आयुष जी जुड़ गए हैं, संजय कुमार भी जुड़ गए हैं, सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कोई जाएगा नहीं, मैं मार्कर में थोड़ा इंक डाल देता हूँ, फिर आगे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है? ये बताओ आप लोग, क्या आप त्रिभुज जानते हो किसे कहते हैं? जो जानता है बताए, यस, जल्दी बोलो, त्रिभुज जानते हो किसे कहते हैं? चलो बताओ भाई, अनुराग कुमार आप बता दो, शिवानी, आयुष, सिमरन, त्रिभुज किसे कहते हैं बताओ, चलो बोलो। रामफूल आप ही बता दो, रोहित कुमार। देखो मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, बिल्कुल टेंशन मत लेना बेटा, एकदम ध्यान से पढ़ना, दिल लगा के पढ़ना, सब समझ में आएगा, ठीक है। Bounded by three side and called triangle, जी बिल्कुल, लगभग काफी हद तक ठीक है। किरण मौर्य का बिल्कुल राइट। देखो त्रिभुज किसे कहते हैं? तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति, तीन भुजाओं से घिरी बंद आकृति त्रिभुज कहलाती है। मतलब एक ऐसा फिगर जो तीन साइड से घिरा हो, क्या हो, तीन साइड से बंद हो, वो त्रिभुज कहलाता है। जैसे अभी मैं आपको बना के दिखा दूंगा, काहे को टेंशन लेते हो। देखो ये बड़ा लफड़ा होता है यार, इसमें ज़्यादा सही भर गया इसमें अब। हम्म, तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं, ठीक है। जिसकी तीन भुजाएं हो और वो बंद भी हो, वो त्रिभुज कहलाता है। देखो मार्कर में बहुत ज़्यादा स्याही भर गई यार, आ, मैं इसको इसमें पलट देता हूँ, तब फिर आगे चलूँगा, जाना मत कोई।
त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं, चलो बताओ। देखो त्रिभुज छह प्रकार के होते हैं। आ, तीन भुजा के आधार पे होते हैं और तीन कोण के आधार पे होते हैं। अभी मैं ओरल पढ़ा रहा हूं, फिर मैं अभी लिख के पढ़ाऊंगा, पहले सुनो। मैं काम की बात कर रहा हूं, फालतू बात नहीं कर रहा हूं ना। आ, तो मुझे कोई बताएगा कि भुजा के आधार पे कौन-कौन त्रिभुज होते हैं? भुजा के आधार पे जो त्रिभुज होते हैं उनके नाम बताओगे कोई? एनीवन? देखो बच्चा, भुजा के आधार पे जिसे इंग्लिश में साइड बोलते हैं, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रायंगल, तो there are six type of triangle, three type of triangle is based on side and three type of triangle is based on angle. ऐसे बोल सकते हो इंग्लिश में डेफिनेशन बना के, जिनको नहीं आती है इंग्लिश, मुझे भी ज़्यादा नहीं आती, मैं हिंदी में ही पढ़ाता हूँ, हाँ? क्योंकि बच्चे सब हिंदी वाले हैं। तो देखो पूरी कहानी समझो क्या क्या होने वाला है। आ, संजय कुमार बिल्कुल वेरी गुड, दुर्गेश सोनी बिल्कुल मैं आपका कमेंट देख रहा हूँ बच्चा। चलो तो हम स्टार्ट करते हैं बिना देर करे हुए, कुछ नहीं शेयर करेंगे किसी को, जिनको पढ़ना है वो जुड़ेंगे, जिनको नहीं पढ़ना वो नहीं जुड़ेंगे, ठीक है। चलो अब देखो, हाँ अब बात होती है चैप्टर सात, class ninth NCERT math. सबसे पहले है त्रिभुज। ये त्रिभुज का साइन है, इंग्लिश में लिखते हैं ट्रायंगल, हिंदी में लिखते हैं त्रिभुज। त्रिभुज किसे कहते हैं? तीन भुजाओं से घिरी हुई और बंद आकृति त्रिभुज कहलाती है। हाँ देखो बच्चा कैसे, अगर मैंने तीन भुजा ऐसे बना दिया ऐसे, तो क्या ये त्रिभुज है? बोलो यस या नो, ये त्रिभुज है? देखो किरण मौर्य ने सब कुछ बता दिया। आ, किरण मौर्य जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको। देखो बच्चा ये फिगर वन है और एक मैंने और भी खींचा फिगर टू। ये बोलो ट्रायंगल है कि नहीं, यस या नो? अनुराग सर नहीं, अच्छा, और कोई एनीवन? देखो बच्चा ये ट्रायंगल नहीं है क्योंकि ये बंद नहीं है, ये क्लोज शेप नहीं है। शेप जो है क्लोज होना चाहिए, मतलब वो चारों तरफ बंद होना चाहिए, खुला नहीं होना चाहिए, इसमें से कोई आके घुस जाए नहीं। अगर ऐसा होगा तो वो ट्रायंगल नहीं होगा। हम्म, चलो देखो ये क्या है, ये ट्रायंगल है। चूंकि ये चारों तरफ से बंद है, चार मतलब तीनों तरफ से क्या है, क्लोज है। ठीक है, मैं कमेंट देखने के लिए इसमें चला लेता हूँ वीडियो को दूसरे फोन में, चलो, जिससे कि हम बेहतर कर सकें। ओके, तो क्वालिटी तो बेहतर दिख रही है। इंटरनेट स्लो है क्या? इंटरनेट बहुत घटिया चल रहा है ना आज। चलो आ, तो ये समझ गए आप, तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति त्रिभुज कहलाती है। जैसे ये आप बना लो, ये आप बना लो, लिख लो, परिभाषा लिख लो आप लोग। तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति त्रिभुज कहलाती है। क्या होता है? तीन भुजाओं से घिरी बंद आकृति त्रिभुज कहलाती है। आप लोग लिख लो। आ, बहुत ही मज़ेदार आज ये सेशन होने वाला है। रोहिल्ला खातून जी, मैं देख पा रहा हूँ आपको। संजय कुमार जी, आपका भी कमेंट आ रहा है। चलिए इसके बाद अब हम मुख्य बातें करते हैं, जो मतलब की बातें हैं, कुछ ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, उनको आपके सामने पेश करेंगे। हाँ चलो ठीक है। तो आज हम सबसे पहले क्या देखेंगे अब, आ, ये आप लोग समझ गए, इसकी इंग्लिश में डेफिनेशन भी सुन लो। इंग्लिश में बोलते हैं triangle can be classified in two ways, एक बाई साइड एंड एक बाई क्या होता भाई, एंगल। ओके चलो लिखो, फटाफट लिखो। ये तो हो गया ट्रायंगल किसे कहते हैं, इतना हो गया। अब हम लिखेंगे, देखेंगे त्रिभुज के प्रकार। क्या देखेंगे? त्रिभुज के प्रकार, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रायंगल। त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं एंड कैसे होते हैं, ध्यान दो, बहुत ही मजेदार है, समझ में आ रहा है भाई। धर्मराज जी आपका भी कमेंट आ रहा है। चलो लिखो, फटाफट लिखो आप लोग, बच्चा लिखो, चलो लिखो, जल्दी जल्दी रेडी हो जाओ, फटाफट लिख डालो, लिखो। त्रिभुज तीन प्रकार, त्रिभुज को दो प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। हिंदी वाले लिखेंगे, त्रिभुज को दो प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। नंबर ए डालोगे भुजा, नंबर बी कोण। ठीक है, इंग्लिश वाले लिखेंगे triangle can be classified in two ways, triangle can be classified by two ways ना, है ना। लिखो जल्दी फट से लिखो, इन टू वेज। मैं हिंदी में लिखवाऊं क्या? आ, नंबर ए आ, क्या भाई, number A by side, number A by side और नंबर दो है बाई एंगल।
लिखो फटाफट लिखो, by side and by angle, यानी हिंदी में भी लिख लो, टेंशन मत लो, मैं हिंदी बोल रहा हूं। त्रिभुज को दो प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। त्रिभुज को दो प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। नंबर ए भुजा द्वारा और नंबर बी कोण द्वारा। ये हो गया, ठीक है। मैं बोल तो रहा हूं ना, सुनाई तो आपको पड़ रहा है। त्रिभुज को दो प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है, नंबर ए भुजा द्वारा, नंबर बी कोण द्वारा। इतना हो गया बच्चा। चलो फटाफट हम लोग फिर रेडी चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। आ, ये आपका हो गया इतना। अब लिखो type of triangle, type of triangle by side, okay. अगला हेडिंग डालो अब, type of triangle by side. इसको मैं मिटा दे रहा हूं, ठीक है। रामफूल जी तुमको मैं नहीं बता पाऊंगा बच्चा, अब हाँ? तुमको मैं नहीं बता पाऊंगा, पता नहीं दस वाले पढ़ना नहीं चाहते, मैं नहीं पढ़ाऊंगा दस वालों को। अब दस वाले पढ़ना ही नहीं चाहते हैं ना, सुबह आठ बजे पढ़े ना दोपहर दो बजे पढ़े, तो मैं कब पढ़ाऊं। लिखो type of triangle by side, Hindi वाले लिखें भुजा के आधार पर त्रिभुज के प्रकार। हिंदी वाले लिखो भुजा के आधार पर त्रिभुज के प्रकार। टाइप ऑफ, भाई टाइप होगा कि टाइप्स होगा यार, टाइप्स होगा ना, ट्रायंगल बाय साइड। हिंदी वाले लिखें भुजा के आधार पर त्रिभुज के प्रकार, ठीक है, okay. By side equivalent triangle, isosceles triangle and scalene triangle by angle. जी बिल्कुल किरण मौर्य जी बिल्कुल वेरी गुड। तो बाई साइड में थ्री टाइप के होते हैं बाबू, क्या होते हैं ये, थ्री टाइप के ट्रायंगल होते हैं। नंबर एक जो होता है फर्स्ट क्या होता है, इक्वलेटरल ट्रायंगल। इक्वल लिखो पहले, E Q U I L, ठीक है, इक्वल लिखोगे। इक्वल लिखने के बाद क्या लिखोगे, इक्वलेटरल ट्रायंगल, ओके, ये टेरल ट्रायंगल, हिंदी में भी बताऊंगा, टेंशन मत लेना, ओके, ट्रायंगल, ओके, ठीक है। अब क्या करोगे, आ, ये हो गया आपका इक्वलेटरल ट्रायंगल। देखो भाई मुझे हिंदी में बहुत अच्छा आता है, इंग्लिश में मुझे कुछ दिक्कत होती है। हिंदी में लिखो समबाहु, समबाहु त्रिभुज। क्या लिखोगे बच्चा हिंदी में, समबाहु त्रिभुज। देखो अब इसका मतलब समझो, हिंदी में हो या इंग्लिश में हो आप मतलब समझो। भाई दुर्गेश सोनी आ रहा समझ में? जी बिल्कुल, रोहिल्ला खान जी आपको बिल्कुल मैथ आएगा, आ, बिल्कुल आएगा बिल्कुल। देखो अब समझो आप लोग क्या क्या होना है। देखो यहाँ पे साइड में नाम से स्पष्ट है, सम प्लस बाहु। बाहु का मतलब बाहु नहीं, भुजा होता है यहाँ बाहु का मतलब। यानी जैसे ये मैं खींच रहा हूं, यहाँ ध्यान दो, ये एक ऐसा ट्राइंगल जिसका आल साइड इक्वल हो, समझ गए ना बच्चा, ये आल साइड इक्वल हो वो समबाहु त्रिभुज कहलाता है या फिर इक्वल्टरल ट्रायंगल कहलाता है। मिथेश सोनकर आ रहा समझ में? दुर्गेश सोनी, संजय, धर्मराज, शिवानी यादव, सबको समझ में आ रहा है बच्चा? आ रहा ना भैया? शाम को सात बजे से डेली ये लाइव होता है, हर दिन होता है, किसी दिन बाकी नहीं कि ना हो, ठीक है? तो इसलिए क्या करोगे, ईमानदारी से हर रोज पढ़ोगे। हाँ चलें आगे, ये हो गया, समझ गए, इक्वल्टरल ट्रायंगल हो गया ना। आप इसे लिख लो, मैं सामने से हट जाता हूं, आप लोग लिखो परिभाषा, जिनको लिखना है लिख लो। एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं वो समबाहु त्रिभुज कहलाता है। क्या कहलाता है? समबाहु त्रिभुज कहलाता है। इसको आप लोग लिख लिए। चलो बच्चा ओके। मैं कोशिश करता हूं कुछ लोगों को शेयर करने का, इसलिए मुझे काफ़ी कभी कभी लेट हो जाता है। अगला लिखो, आइसोसेलेस ट्रायंगल। आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसे समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा? समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं, ठीक है। रामपुर जी क्लास टेंथ का बच्चा सुबह आठ बजे, दोपहर दो बजे, दोनों में से एक टाइम देखो, ठीक है। सुबह आठ बजे, दोपहर दो बजे, मैं दो टाइम आप लोगों को सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि इन दोनों में से जो है एक टाइम आपको मिलेगा। पहले चल रहा था सुबह आठ बजे, फिर ये टाइम बदल रहा है, तो बदल रहा है तो आपको दिक्कत ना हो, इस वजह से मैं बता दे रहा हूँ। अगला लिखो, लिखो फटाफट, आइसोसेलेस ट्रायंगल, बी वाला लिखो, आइसोसेलेस ट्रायंगल। ओके जल्दी फट से लिखो भाई, क्या होगा इसका स्पेलिंग? आइसोसेलेस ट्रायंगल। हिंदी में बहुत अच्छे से हम आपको बताएंगे। आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसे बोलते हैं समद्विबाहु समद्विबाहु त्रिभुज। क्या है ये? समद्विबाहु त्रिभुज। ठीक है, आप लोग फटाफट स्पेलिंग देखो करेक्ट है ना, क्योंकि मैं हिंदी में पढ़ाता हूँ, इंग्लिश में नहीं है। हिंदी में भी बोल रहा हूँ भाई, माफिया किंग बच्चा, इसे बोलते हैं समद्विबाहु त्रिभुज। आप लोग हिंदी लिखो जो हिंदी वाले हैं, क्योंकि इसमें इंग्लिश वाले बच्चे भी होते हैं। तो समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है? देखो, समद्विबाहु त्रिभुज वो होता बच्चा, ये एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, ये ठीक है, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं आपस में बराबर होती हैं वो समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है। ये क्लास हर रोज शाम को सात बजे होती है, याद रखना बच्चा। जो भी नए साथी जुड़े हैं सभी याद रखेंगे कि शाम को होती है हर रोज सात बजे से। और आप लोग इस क्लास को खूब शेयर किया करो, खूब दबा के शेयर किया करो, ठीक है। अगला क्या होगा भाई, चलो बताओ। आशीष कुमार पाल, अगला बताओ क्या होगा, अगला बताओ जल्दी करो, चलो रेडी, फटाफट, देर मत करो एक भी सेकेंड। स्केलेन ट्राइंगल, अगला क्या है? स्केलेन ट्राइंगल, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? स्केलेन ट्राइंगल ना, इसको हिंदी में क्या बोलेंगे? हिंदी में बोलेंगे विषमबाहु त्रिभुज। भैया हिंदी वाले लिख लो, नाराज मत हो, हिंदी में लिखेंगे विषमबाहु त्रिभुज। क्या लिखेंगे? विषमबाहु त्रिभुज। नाम से स्पष्ट है, विषमबाहु, विषमबाहु त्रिभुज। बहुत आसान है बच्चा, ये वेरी सिंपल सा है। एक ऐसे प्रकार का त्रिभुज जिसकी कोई भी भुजा आपस में समान ना हो, वो विषमबाहु त्रिभुज कहलाता है। क्या कहलाता है? विषमबाहु त्रिभुज कहलाता है। आकाश कुमार आप नए हो, ठीक है बच्चा, कोई बात नहीं बाबू, बहुत अच्छी बात है। चलो ये देखो इधर साइड में, आ, इसको ऐसे मिला लो, इसमें अगर ये सात है, हाँ, तो ये छः होगा, ये पाँच होगा या तीन होगा, कुछ भी होगा, तीनों भुजाएँ अलग अलग होंगी, ठीक है। राहिला खान, आपसे ही बात की थी आज हमने। राहिला जी मुझे नहीं पता, हो सकता है मयंक सर ने भी किया होगा या अभिषेक, अखिलेश, कई लोग होते हैं, हो सकता मैंने ही किया हो, तो मुझे नहीं याद है, ठीक है। समझ गए स्केलन ट्रायंगल क्या होता है? विषमबाहु त्रिभुज, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएँ असमान लंबाई की हो, मतलब कोई दो हो तो कोई पांच हो, कोई तीन हो, कुछ भी हो, अलग अलग हो।
रामफूल गौड़, आज कक्षा दस की क्लास नहीं चली है, आज कक्षा दस की मैथ ना सुबह चली ना शाम को। आज कक्षा दस वालों को पढ़ाया नहीं गया क्योंकि ये लोग ना कुछ नालायक टाइप के हो जा रहे हैं, मतलब ये लोग पढ़ते ही नहीं यार, ना सुबह लाइव आते हैं ना शाम को आते हैं, इसलिए मैंने आज पढ़ाया ही नहीं। तो पहले आप लोग डिसाइड कर लो कि कब पढ़ोगे, सुबह पढ़ोगे कि शाम को पढ़ोगे, तब हम पढ़ाएंगे। क्योंकि मैंने देखा जब कम्युनिटी टैब में तो कुछ लोग सुबह बोल रहे हैं, कुछ लोग शाम को बोल रहे हैं। हमने कहा ठीक है तुम लोग बुझा लो पहले, तब मैं पढ़ाऊंगा। अब लिखो अगला next three type, next three type देखो। अंजलि साहू आ रहा समझ में? ये मुंह में क्या हुआ, टोपा लगाए हो, ऐसे करे हो। देखो type of triangle by angle, A N G L E, by angle लिखो नहीं तो एंजल लिख जाता है मुझसे, बड़ा गड़बड़ हो जाता है। अब इसमें तीन कौन कौन होता है, चलो बताओ क्या होता है तीन इसमें। शिवम पंचाल देख रहा हूं मैं आपको, सोनू कुमार, आकाश कुमार, आकाश कुमार बच्चा पढ़ा दिया गया बहुपद, प्लेलिस्ट में जाके देख लो बाबू, ठीक है, बहुपद पढ़ा दिया गया, जाके देख लो। चलो इसमें फर्स्ट टाइप होता है न्यून कोण, न्यून कोण त्रिभुज। इसको मैं हिंदी में लिख रहा हूं, इंग्लिश में भी लिखूंगा। इंग्लिश में बच्चा इसे क्या बोलते हैं, एक्यूट, एक्यूट एंगल्ड ट्रायंगल, ऐसे कुछ बोलते हैं, बड़ा अटपटी अंग्रेजी होती है। एंगल्ड ट्रायंगल, हम्म लिखो एंगल्ड ट्रायंगल, न्यून कोण त्रिभुज मतलब एक्यूट एंगल ट्रायंगल। ये क्या होता भैया, ये कौन सी मुसीबत का नाम है, ध्यान दो आप लोग। आ, सुनील चतुर्वन चंद्रवंशी जी प्यार से देखो, अंजलि साहू आप भी ध्यान से देखो, बिल्ला उल्ला मत भेजो नहीं काट लेगा। चलो आप पढ़ाने की कोशिश करो, इसमें ध्यान दो। देखो न्यून कोण त्रिभुज क्या होता है, मतलब एक ऐसा त्रिभुज जिसका प्रत्येक कोण नब्बे अंश से कम होता है, मतलब नाइन्टी से बिलो होता है, वो क्या होता है, न्यून कोण होता है। जैसे देखो आ, इसमें अगर मान लो ये सत्तर है तो ये क्या है, पचास है, और ये क्या है, चालीस है। मतलब सब नब्बे से कम होना चाहिए, लेस देन नाइन्टी। बिल्कुल किरण मौर्य को काफी कुछ आता है, मतलब ये नब्बे से क्या होना चाहिए, आ, लेस होना चाहिए, बस ये ऐसे कह सकते हो। न्यून कोण वैसे भी नब्बे से कम ही होता है।
समझ गए ना अनंत जी, समझ में आ रहा है कुछ? कुछ थोड़ा बहुत दिमाग में बस रहा है? रामफूल गौड़, अनुपम यादव, देखो सभी बच्चों से हमारी एक निवेदना है ये कि आप अपने साथियों को लाइव में लेके आओ। जो 25 लोग देख रहे हो ना, अगर ये 50 लोग 100 लोग देखेंगे तो हम पूरा कोर्स यूट्यूब पे फ्री में पढ़ाएंगे और बड़ी बड़ी क्लास चलेगी एक एक घंटे की, रिवाइज भी करवा देंगे। मैथ में पूरे पूर्णांक पाओगे 70 में 70। भाई 30 का प्रैक्टिकल भी तो होता ना यूपी में, हर जगह होने लगा ना, ठीक। तो ये काम आपकी जिम्मेदारी है। और चैनल को जो नहीं सब्सक्राइब किए, नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा है, ऐसे कमेंट को हाइड करके तुरंत सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा दो, घंटी को बजा दो, इतना कर लो फिर सब कुछ पढ़ पाओगे एक तरफ से, ठीक है। अनंत पांडे जी क्या है, बच्चा पढ़ा नहीं जा रहा का? फ्री तो पढ़ाया जा रहा ना कि और कुछ हो रहा है? फ्री तो पढ़ाया जा रहा ना, ठीक है। तो समझ गए, एक ऐसा त्रिभुज जिसका प्रत्येक कोण 90 अंश से कम होता है वो न्यून कोण त्रिभुज कहलाता है। इसको मैं मिटा दे रहा हूं, इसका काम खत्म। अगला आता है इसमें समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज क्या है, देखो अभी एक्सरसाइज नहीं करवा रहे हैं, अभी एक्सरसाइज हम लोग करेंगे। ये इंट्रोडक्शन चल रहा है सातवां चैप्टर का। इंट्रोडक्शन जब हो जाएगा तो 7.1 पढ़ेंगे हम लोग। अभी इंट्रोडक्शन चल रहा है, ये चैप्टर 7 के बारे में अध्ययन कर लो पहले, उसके बाद फिर चलेगा आपका 7.1। एक्सरसाइज 7.1 अभी नहीं चल रहा है। बी नंबर लिखो बच्चा, समकोण त्रिभुज। क्या लिखोगे बेटा? समकोण त्रिभुज। इसे का क्या बोलते हैं भैया इंग्लिश में? इंग्लिश में कोई बताएगा? नहीं बताओगे, सब लोग हिंदी वाले हो का? हाँ माफिया किंग हमारे नंबर है ऊपर, लेकिन आपका नाम माफिया इसलिए मुझे डर लग रहा है आपसे। देखो लिखो, right angled triangle, T R I A N G L E. ये भैया राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है? एक ऐसा त्रिभुज, एक ऐसा त्रिभुज जिसका कोई एक कोण 90 अंश का हो। क्या हो? कोई एक कोण 90 अंश का हो, वो समकोण त्रिभुज कहलाता है। ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं? कोई भी एक कोण 90 अंश का हो बस, वन एंगल इज 90। बिल्कुल किरण मौर्य जी वेरी गुड, सही है सभी का। क्या हुआ? हाँ तो कोई डाउट है तो बताओ।
अनंत पांडे अभी यहाँ पे आओ तो तुमको भी दिखा दें। हाँ मेरे पास आ जाओ तुम थोड़ा सा, क्योंकि मैं यहाँ पे तुमको छाप के खड़ा रहूँ तो लिखोगे कैसे? हाँ लिखोगे कैसे, साइड नहीं होंगे तो। तो अपना दिमाग थोड़ा अपने पास में रखे रहो, ठीक है। आ, हरिवंश यादव जी ठीक है, देखेंगे हम लोग, ट्राई करेंगे, कोशिश करते हैं शाम को करने का। वैसे <clears throat> अगर शाम को करेंगे बच्चा तो फिर सात बजे के पहले ही करेंगे, क्योंकि सुबह के टाइम, शाम के टाइम जो है खाली नहीं है, सारा सिस्टम बुक है सब। सुबह खूब जल्दी पढ़ लो ना फिर, या तो कक्षा दस वालों का कोशिश करते हैं सुबह सात बजे या छः बजे। अरे उठ जाया करो जल्दी सो के। चलो अगला लिखो, सी टाइप में क्या कहता है, आ, कौन कौन सा हो गया, कोण के आधार पे क्या क्या हुआ, न्यून कोण हो गया, समकोण हो गया। अगला है अधिक कोण। क्या बच्चा, अधिक कोण, लिखो जल्दी से। इसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में भाई, ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, है ना। चलो क्या बोलते हैं इसे, ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल ना, एंगल ट्रायंगल। चलो लिखो जल्दी से, फटाफट हेडिंग डालो, ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। ये क्या होता है, ग्रेटर देन नब्बे, ग्रेटर देन नब्बे, बिल्कुल। देखो एक ऐसा त्रिभुज जिसका कोई भी एक कोण, एक ऐसा त्रिभुज जिसका कोई भी एक कोण नब्बे अंश से अधिक हो जाए, कोई भी एक एंगल नब्बे अंश से अधिक हो जाए, वो क्या कहलाता है, अधिक कोण त्रिभुज कहलाता है। मतलब कोई भी एक। राहिला खान जी, अब क्या मैं आपको कोई अलग से समझाऊं, आप वीडियो को दोबारा देखिए, आप जीरो लेवल से शुरू करिए, यहाँ पल्ले नहीं पड़ेगा। ये हाई लेवल की मैथ है, हाई स्कूल की मैथ है एक प्रकार से। हम्म, अगर आपका मैथ वीक है तो आप पीछे से पढ़िए स्टार्टिंग से। मुनीराम भट्ट सर जी, आ रहा ना कुछ समझ में? अधिक कोण त्रिभुज क्या होता है, एक ऐसा त्रिभुज जिसका कोई एक कोण नब्बे अंश से अधिक होता है, वो अधिक कोण त्रिभुज कहलाता है। तो ये आपका त्रिभुज प्रकार खत्म हो गया। अगला आप पढ़ोगे सर्वांगसम और समरूप त्रिभुज। क्या पढ़ोगे बच्चा, सर्वांगसम और समरूप त्रिभुज पढ़ोगे। तो मैं इसको तो वैसे फिलहाल कल पढ़ाऊंगा, लेकिन आज मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूँ इसमें। अभी बच्चे चूंकि 25-30 जुड़ते हैं इसलिए मैं सिर्फ आधा घंटा पढ़ाता हूँ, ठीक है। आप लोग बच्चों को लेके आओ ढेर सारी संख्या में। अगर आप 100 बच्चे पूरा कर देंगे, भाई 25 लोग हो, दो दो तीन तीन लोग को और लेके आओ, 100 बच्चे हो जाएं, हम पूरे एक घंटे पढ़ाएंगे। लेकिन अभी जब तक आप लोग की संख्या 100 से कम है तब तक हम एक घंटे नहीं पढ़ाएंगे कभी। तो क्या करेंगे हम, कल हम लोग पढ़ेंगे सर्वांगसम त्रिभुज। कल हम लोग क्या पढ़ेंगे बच्चा, कल हम सर्वांगसम त्रिभुज पढ़ेंगे। एक मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल बता दे रहा हूँ प्रैक्टिकल। सर्वांगसम त्रिभुज ये है जो मैंने लिया है, आप लोग को दिख रहा है, ये सर्वांगसम त्रिभुज है। देखो भैया, एक करिया करिया है, एक गोर गोर है, है ना, एक काला है, एक सफेद है। मतलब दो ऐसे त्रिभुज जिनको एक दूसरे पे रखें तो पूरा पूरा ढक लें उनको। जैसे देखो मैं सफेद वाला देखो इस पे रख रहा हूं इधर से, अब तुम ध्यान से देखना, उधर से सफेद वाला बिल्कुल नहीं दिखेगा। मैं इसको ढक इस पे रखूंगा तो ये देखो दिखेगा तो बता देना, दिख रहा है क्या? आ, सफेद वाला दिख रहा है क्या? सफेद वाला ट्रायंगल आपको दिख रहा है क्या? बोलो दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा ना बच्चा, लेकिन ये था, ये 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 है ना। तो ऐसा त्रिभुज होना चाहिए कि एक दूसरे के ऊपर मतलब उनको रख देना, चढ़ा देना तो वो छुप जाए, दिखे ही ना। जैसे देखो इधर से मैंने ब्लैक वाला आपको दिखाया, सफेद वाला छुप गया ऐसे। ऐसे अगर हम सफेद वाला आपको दिखाएं और ब्लैक वाला इसमें लाके ऐसे छुपा देंगे, ध्यान से देखो कहीं हल्का से भी नहीं दिखेगा ये। अब देखो कहीं ब्लैक वाला दिख रहा है किसी को? भाई ये थोड़ा गड़बड़ा जा रहा है इस वजह से शायद दिख पा रहा है थोड़ा बहुत। दिख रहा है कहीं ब्लैक वाला? नहीं दिख रहा है ना। तो ऐसे त्रिभुज जिसके सभी अंग समान हो, मतलब उनका आकार भी समान हो, ठीक है, उनका शेप भी समान हो और उनका क्या समान हो, साइज भी समान हो। शेप और साइज में अंतर होता है, शेप एंड साइज दोनों इक्वल होना चाहिए। जैसे देखो इधर साइड में बच्चा देखो, शेप एंड साइज समझ लो। जैसे ये त्रिभुज है, ये त्रिभुज है ना, आ, मैंने एक त्रिभुज ऐसे और बना दिया, ये लो, ऐसे मैंने इसको और सुला दिया, ये लो, ये भी एक त्रिभुज है। इन दोनों का शेप समान है। शेप, शेप मतलब जान गए ना भैया, इसमें भी एक लाइन सीधी है, एक तिरछी है, एक लंबी है, उसमें भी वही है, लेकिन इनकी साइज नहीं समान है, साइज समान नहीं है। अगर इसमें ये सात सेंटीमीटर है बच्चा तो ये दो सेंटीमीटर है, इसमें ये पाँच सेंटीमीटर है तो इसमें ये नौ सेंटीमीटर है, और इसमें ये बेचारा चार सेंटीमीटर है तो ये छोटका हुआ छः सेंटीमीटर है।
शेप और साइज समझ में आया? आया समझ में? ये दोनों सेम शेप के हैं लेकिन साइज शेप नहीं है। और भैया साइज, ओ सॉरी, साइज जो है वो सेम नहीं है, और same size and same shape वाला मैं हाथ में लेके घूम रहा हूँ ये, इसलिए मैंने आज इसको बनाया था आधा घंटा। देख रहा हूँ इसको मैंने काला किया है, कैसे किया पता है? मार्कर की स्याही में डुबो डुबो के, जिससे आप लोगों को दिखाऊं, ठीक ना। हाँ रामफूल जी आ रहा ना समझ में बच्चा? तो चलते हैं फिर आज की क्लास यहीं तक। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद क्लास देखने के लिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं। देखो ऊपर नंबर दिख रहा है ना, नंबर ऊपर दिख रहा है, आप लोग उस पर संपर्क करिए। एक बात और सुन लो, जो बच्चे पूरा क्लास अच्छे से पढ़ना चाहते हैं ढंग से ना, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तुरंत, और बेल आइकन ऑन करें, नोटिफिकेशन की बटन को जरूर ऑन करें, जिससे कि उनको क्लास की अपडेट मिल सके और वो मैथ सीख सकें घर बैठे आराम से और अच्छे ढंग से सीख सकें। इसलिए आप लोग इतना जरूर करें। और हाँ, एक बात और सुन लो, एक बात यह है कि ये क्लास हर रोज़ लाइव होती है, संडे को छोड़कर हर रोज़ होती है। और कब होती? शाम को सात बजे से होती है, शाम को सात बजे से होती है। सारी क्लास के लिंक हम टेलीग्राम चैनल पे भेजते हैं। आप सभी बच्चे PVRstudy का टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। टेलीग्राम ऐप व्हाट्सएप की तरह एक चैटिंग मैसेंजर ऐप है। अगर आप नहीं जानते तो इसे प्ले स्टोर पे ऐसे सेम स्पेलिंग लिख के डाउनलोड कर लो, ठीक है। और फिर अपना मोबाइल नंबर डाल के अकाउंट बना लो, जैसे बन जाएगा अकाउंट। और बनने के बाद बच्चा क्या सर्च करोगे? PVRstudy। PVRstudy search करके ज्वाइन कर लेना, बिल्कुल फ्री। पर रिफ्रेश कर लो, नहीं चल रहा है तो। चैप्टर सात देखो, इंट्रोडक्शन वाला पार्ट में कल आपने एक देख लिया था ना, इंट्रोडक्शन कल आपने एक देखा था। कल हमने आपको पढ़ाया था कि त्रिभुज किसे कहते हैं, त्रिभुज की परिभाषा बताया था, और कल मैंने आपको त्रिभुज के प्रकार भी बताया था। तो आप मुझे ये बताओ कि त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं। अनंत जी बताइए कि त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं। कल मैंने आपको एक एक नाम बताया था, हिंदी इंग्लिश में डेफिनेशन भी बताई थी। देखो भैया, उत्तर कुछ बच्चे दे रहे हैं, रामफूल गौड़, अनंत, रोहित सब बता रहे हैं कि त्रिभुज, कोई छह बता रहा है, कोई पांच बता रहा है, कोई तीन बता रहा है। मुख्य रूप से त्रिभुज अगर सिर्फ इतना पूछा जाए त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं तो त्रिभुज छह प्रकार के होते हैं। लेकिन अगर पूछा जाए कि भुजा के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं तो तीन प्रकार के होते हैं। अगर पूछा जाए कि कोण के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं तो तीन प्रकार के होते हैं। लेकिन अगर सिर्फ इतना पूछा जाए कि त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं तो आप छह बताओगे, याद रखना, ठीक है। हाँ, तो आज हम पढ़ेंगे सर्वांग समता। क्या पढ़ेंगे? सर्वांग समता।
तो चलो अब हम बात करते हैं आखिर ये त्रिभुज की ये सर्वांगसमता कौन सा जानवर का नाम है। चलो फटाफट, छह होते हैं अकॉर्डिंग थ्री, भाई क्या बोल रही है, छह होते हैं भेजा के अकॉर्डिंग थ्री। ये भेजा नहीं होता साहू जी, ये भुजा होता है, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे, कांग्रुएंस के बारे में पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? कांग्रुएंस। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कांग्रुएंस। स्पेलिंग सही है ना? स्पेलिंग यही होती है ना। देखो ये होता क्या है, कांग्रुएंस क्या होता है। इसके वैसे तो कई प्रकार होते हैं, कई प्रकार मतलब कई कंडीशन होती है। कोई भी त्रिभुज कैसे होगा सर्वांगसम, आप कैसे जानोगे? देखो मतलब समझो, सर्व अंग सम, अगर हम इसको थोड़ा सा अलग अलग लिखें तो इसका मतलब है सर्व अंग समान। सर्वांग समता का मतलब होता है सर्व अंग समान, ठीक है। अब ध्यान दो, सर्व अंग समान का मतलब क्या हुआ? आ, जैसे अगर हमारे हाथ की अंगुली है तो मुझे ये बताओ क्या ये अंगुली सब बराबर है? ये अंगुली सब बराबर है? नहीं बराबर है ना। इसका मतलब हमारी अंगुलियां आपस में बराबर नहीं है, बराबर नहीं है। आ, लेकिन अगर मैं कहूँ क्या ये दोनों मार्कर बराबर दिख रहे हैं आपको, मतलब बराबर लंबाई बराबर मोटाई का दिख रहा है, तो आप कहोगे हाँ, इसका काला वाला भाग भी उतना ही बड़ा है और नीचे वाइट वाला पार्ट भी उतना ही बड़ा है। अगर ध्यान दो बच्चा तो ये मार्कर इक्वल है, बराबर है ना मार्कर, यानी इसका टोपा भी बराबर है। ये देखो ऐसे निकाल लो, ये इसका टोपा टोपा ले लो भाई, तो इसकी टोपी भी बराबर है आपस में, छोटी बड़ी तो नहीं है ना, एकदम बराबर है ना ये। हाँ, और अगर हम इसका ये ले लें तो ये भी बराबर है, बिना टोपी के भी बराबर है। यानी दोनों मार्कर क्या है, दोनों मार्कर सर्वांगसम है। क्या है? दोनों मार्कर सर्वांगसम है, ठीक है। अब चलो ध्यान दो, अब इधर साइड आप लोग ध्यान दो, दोनों मार्कर एक समान है, यानी ये सर्वांगसम है। त्रिभुज में कैसे होता है? त्रिभुज में ऐसे होता है जैसे मैंने एक त्रिभुज बनाया, ये देखो, हाँ, आ, एक त्रिभुज मैंने बनाया ये, ठीक है। अब ध्यान देना, हाँ, मतलब शेप एंड साइज दोनों इक्वल होना चाहिए। कल मैंने थोड़ा सा बताया था लेकिन आज ज़्यादा डिस्क्राइब करूंगा। तो बच्चा जैसे देखो ये ए बी सी है और इस त्रिभुज का नाम है पी क्यू आर। अब ध्यान दो, इसकी शेप भी बराबर हो और साइज भी बराबर हो। शेप और साइज में अंतर होता है। जैसे देखो, आ, थोड़ा सा समझो इधर साइड में, ये शेप और साइज क्या होता है, क्योंकि हमें तो आपको सब कुछ सिखाना है, वैसे तो बहुत से बच्चों को आता है लेकिन फिर भी मैं बताऊंगा। अब मोनिका जैन जी देख पा रहा हूँ आपका कमेंट, अभिषेक तिवारी, राहुल यादव। चलिए, जैसे मैंने ये बनाया और मैंने ये बनाया, इन दोनों का शेप, शेप मतलब आकृति समान है? दुर्गेश सोनी बताओ, इनका शेप समान है, यस या नो? बोलो, शेप इक्वल है या नहीं? चलो शेप, भाई इनका शेप समान नहीं है। हाँ, बात समझ में आ रही ना? क्या है, इनके शेप जो है समान नहीं है, ठीक है। आप समझो, इधर साइड में समझो, लेकिन इनकी साइज समान है। अब भाई जब शेप ही नहीं समान है तो हम साइज कैसे समान कर पाएंगे? हाँ, पहले शेप समान होना चाहिए तभी आप साइज की कंपेयर कर पाओगे। देखो ये तो गोलाई नुमा में है और ये ऐसे है, तो इनकी साइज तो आप कोई कंपेयर नहीं कर पाओगे, इनमें कोई कंपेयर नहीं है। ये तीर गांव है, ये मीर गांव है, ये आम है तो ये इमली है। हाँ, अब इधर देखो, इधर साइड में देखो, आ, इनको देखो, इनका शेप इक्वल है, शेप एक जैसे है ना, हम्म, इनका आकार एक जैसे है ना, आकार की आकृति, इनकी आकृति, शेप मतलब बताओ आकृति कैसे है, एक जैसे है ना भाई, जैसे ये है वैसे ये भी है, तीन ही भुजा वाला। अब बात करते हैं साइज की। देखो हिंदी में मत समझो, इंग्लिश में समझो, जाने दो, हिंदी बड़ा कंफ्यूजन वाला होता है। शेप का मतलब होता है इसकी बनावट। अब साइज में अगर हम चलें तो अब साइज इसमें हम कंपेयर कर सकते हैं। तो देखो ये मान लेते हैं तीन सेंटीमीटर है, तो भैया ये भी क्या है, तीन सेंटीमीटर है। ये पाँच सेंटीमीटर है, तो आ, ये भुजा भी क्या है, पाँच सेंटीमीटर है, ये चार है और ये भी क्या है, चार सेंटीमीटर। क्या ये दोनों सर्वांगसम है? सरिता यादव जी बताइए, क्या ये दोनों सर्वांगसम हैं? आशीष कुमार पाल आप भी बताओ, ये दोनों सर्वांगसम हैं? हाँ ये दोनों सर्वांगसम हैं। क्यों? क्योंकि इनकी जो है साइज भी एक समान है और शेप भी एक समान है, ये सर्वांगसम है। कल मैंने एक एग्जांपल बताया था, सर्वांगसम का मतलब ये है बच्चा कि अगर इन दोनों को एक दूसरे के ऊपर चढ़ा दिया जाए तो ये एक दूसरे को ढक लेंगे, पूरा पूरा ढक लेंगे, दिखेंगे नहीं। जैसे देखो मेरे हाथ में क्या है, कुछ दिख रहा है? मेरे हाथ में कुछ है, कुछ दिख रहा है? ये टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है का?
क्या है मेरे हाथ में, क्या है? त्रिभुज है ना, दो ट्रायंगल आकार के पेपर हैं, है ना। अब देखो ये दोनों अगर सर्वांगसम होंगे, पहले इनका मतलब समझो, अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंस होंगे तो इनको एक दूसरे के ऊपर रखने पे एक दूसरे को पूरी तरह ढक लेंगे, ये दिखेंगे नहीं। हाँ, मतलब ये फिर पीछे वाला नहीं दिखेगा। देखो जैसे मैं आपकी तरफ ब्लैक वाला करता हूँ और व्हाइट वाला मैं इसमें ढकने की कोशिश करता हूँ, देखो ढकता है, ये दिख रहा है अभी व्हाइट वाला ना, अभी दिख रहा है व्हाइट वाला ना। आ, मैंने क्या किया, इसको थोड़ा एडजस्ट किया, ये देखो, आ, अब बताओ दिख रहा है व्हाइट वाला कहीं? आ, थोड़ा सा ये, अब बताओ व्हाइट वाला कहीं दिख रहा है? नहीं दिख रहा है ना। लेकिन मैंने उसको मोड़ा नहीं है, मैंने मोड़ा नहीं, मैंने क्या किया देखो इधर, ये मैंने ऐसे पकड़ा है, देखो अब इधर से ब्लैक दिख रहा है, इधर से ब्लैक दिख रहा है, ब्लैक नहीं दिख रहा है ना, मतलब पीछे का ब्लैक वाला नहीं दिख रहा है, और इधर मैं घूम गया तो देखो व्हाइट वाला नहीं दिख रहा है। यानी ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है। क्या है ये बच्चा? ये दोनों सर्वांगसम हैं। क्या है ये? ये सर्वांगसम है, तभी एक दूसरे को पूरा पूरा ढक ले रहे हैं, मतलब कि दिख नहीं रहे, हल्का भी दूसरा वाला नहीं दिख रहा है।
अच्छा एक बात
बोलो समझ में आया? समझ में आया भाई? बहुत बड़ी चीज है, समझ जाओ तो। देखो एक बात और समझ लो, एक बात और समझ लो। आ, अब तुम लोग कहोगे क्या यही दोनों सर्वांगसम हैं?
आप
आप चलो आ, मैं छोटा सा एक एग्जाम्पल और दिखाता हूँ।
लगा वाला आप
देखो आ, अब जैसे मैंने एक किताब ले लिया, चलो ये मैंने बुक ले लिया, अब मैं इसकी कंपेयर करूं तो क्या दोनों सर्वांगसम हैं? चलो मैंने रखा है इसे, पेपर दिख रहा है? पेपर नहीं दिख रहा है ना, लेकिन मैंने इधर से दिखाया, कागज दिख रहा है, ये सब कुछ दिख रहा है, कागज भी दिख रहा है, किताब भी दिख रही। मतलब कि इन दोनों में कोई कंपेयर नहीं हो सकता है, ये ना सर्वांगसम है ना समरूप है, क्योंकि इनका आकार भी अलग है, आकृति भी अलग है। ये कॉपी देखो, ये रेक्टेंगल मॉडल है, ये आयताकार है ये किताब, लेकिन ये त्रिभुज है, दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। ठीक है, बात समझ में आई ना? सूरज कुमार जी आपका कमेंट आ रहा, प्रिंस पटेल, अभिषेक, मोनिका, नौसाद राजा, सबका आ रहा है। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। जितने भी छात्र नए जुड़े हैं जल्दी से चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बहुत जल्दी कर लो, और इस क्लास को फट से लाइक करो। देखो बगल में लाइक का ऑप्शन है ना, जल्दी से लाइक करो बाबू, फटाफट, देर मत करो। शाम को सात बजे डेली लाइव आ जाया करो, हर दिन लाइव आ जाया करो शाम सात बजे से, बिल्कुल फ्री। ठीक है, एक बार मैं फिर से रिपीट करूंगा, उसके बाद आगे बढ़ूंगा, इसके प्रकार बताऊंगा। देखो सर्वांगसम कैसे होता है। जब दो त्रिभुज एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखने पे पूरी तरह से ढक लें, उसका कोई भी पार्ट दूसरे का ना दिखाई दे, तो वो सर्वांगसम कहलाते हैं। जैसे देखो मैंने ब्लैक वाले में ये देखो इसको रखा ऐसे, ये ऐसे रखा, अब ये देखो दोनों को मैं बराबर कर रहा हूँ तो ये एक दूसरे को ढक ले रहे हैं, एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, ये ढक ले रहे हैं।
अब बताओ आप मुझे ये बताओ, आ, भाई बराबर करने दो यार, कुछ गड़बड़ा रहा है का? नहीं ठीक है। अब मुझे ये बताओ, क्या आपको ब्लैक वाला त्रिभुज दिख रहा है? क्या आपको ब्लैक वाला दिख रहा है त्रिभुज? नहीं दिख रहा है ना? बोलो यस। ब्लैक त्रिभुज आपको दिख रहा है, पीछे वाला नहीं दिख रहा है ना? लेकिन मैं इसको क्या किया, मोड़ा नहीं, सोचो उधर साइड में मोड़ के रख लिया हूँ, नहीं, मैंने उसको पूरी तरह फैलाया है। इधर देखो, ये इधर से वाइट दिख रहा है, वाइट दिख रहा है, नहीं दिख रहा है ना? बराबर नहीं, दोनों सर्वांगसम है। दोनों क्या है? सर्वांगसम है, दोनों सर्वांगसम है। जैसे इनका आकार भी बराबर है, आकृति भी बराबर है। लेकिन अगर मैं कोई एक त्रिभुज बड़ा सा ले आऊँ, अभी एक सेकंड रुको, मैं आपको एक बड़ा त्रिभुज भी लाके एकदम क्लियर कर दूं कि कभी जिंदगी में मत भूलो, कोई क्लास छोड़ के मत जाए ना। अभी आगे भी बता रहा हूँ, ये नहीं कि मैं दिन भर यही बताऊंगा। कुछ सेकंड रुक जाओ बस, कुछ सेकंड रुक जाओ बच्चा, मैं एक पेपर और ला रहा हूँ आपके लिए, मैं एक कॉपी और फाड़ डालूंगा, टेंशन मत लो आप। चलो ठीक है, चलो तो अब मैं ज़्यादा बड़ा त्रिभुज तो नहीं लाऊंगा, त्रिभुज तो छोटा सा लाऊंगा, ठीक है। मैं एक और त्रिभुज ला रहा हूँ, जाना मत बच्चा, हाँ जाना मत। ये लो, मैं ज़्यादा कॉपी नहीं फाड़ूंगा, चूँकि पेपर फाड़ना पड़ता है। ये एक त्रिभुज है, अब ध्यान दो, ये एक त्रिभुज है और ये ब्लैक वाला। पहले बताओ दोनों का शेप एक समान है? शेप एक समान है ना दोनों का? बोलो, ये यहाँ से देख लो, एक समान शेप है, है ना भाई? दोनों त्रिभुज के आकार के हैं, ये भी त्रिभुज है, ये भी त्रिभुज है। लेकिन अगर इसको हम एक दूसरे के ऊपर रखें ऐसे, आ, अब मुझे ये बताओ, क्या आपको ब्लैक वाला त्रिभुज दिख रहा है? क्या आपको ब्लैक वाला दिख रहा है? यस नो, ब्लैक वाला त्रिभुज दिख रहा है कि नहीं बच्चा? दिख रहा है भाई। आ, उदर्म घिंटा दिख रहा है ना, प्रिंस पटेल दिख रहा है ना, ब्लैक वाला दिख रहा है ना। और इधर अगर मैं घूमूं तो क्या आपको व्हाइट वाला दिख रहा है? नहीं दिख रहा है ना, नहीं दिख रहा है ना। इधर से देखो दिख रहा है ना। यानी अगर मान लो मैं इसको ऊपर कर दिया, ये अब आपको व्हाइट दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। कहने का ये मतलब है कि ये दोनों हैं तो त्रिभुज, इनका शेप तो समान है, ये दोनों त्रिभुज आकार के हैं, ये ये दोनों त्रिभुज आकार के हैं, लेकिन इन दोनों में सर्वांगसमता वाली कंडीशन नहीं है। इनकी देखो भुजाएं एक जैसे हैं, त्रिभुजा आकार की हैं। मतलब जैसे मैं इधर साइड में बोल दूं, इनका दोनों एग्जांपल मैं बोर्ड पे बना रहा हूं, देखो बच्चा इधर साइड में, आ, आप लोग बड़ा प्यार से देखो इधर साइड में, रुक जा भाई, काहे को भाग रहा है तू। आ, ये ऐसे हैं, कैसे हैं ये? ऐसे हैं, जैसे ये त्रिभुज है और ये त्रिभुज है, मतलब एक दादा है एक उसका बच्चा है, ठीक है।
ये दोनों त्रिभुज तो हैं, दोनों तीन भुजा वाले हैं, बंद आकृति है, दोनों त्रिभुज हैं, लेकिन ये क्या है, बच्चा है और ये क्या है, दादाजी हैं। तो भैया दादाजी और बच्चा दोनों बराबर तो नहीं रहेगा ना, बड़ा छोटा तो रहेंगे ना। हम्म, आपके घर में भी दादाजी होंगे, आप छोटे से हो, आप दादाजी के कंधे बराबर नहीं होंगे, हाँ, लेकिन दादाजी बड़े हैं। तो बस वैसे ये क्या है, ये दादाजी हैं, ये उनके बच्चा है, या फिर ये पापा हैं, ये बेटा है। ठीक, समझ में आया ना। ये सर्वांगसम है, सर्वांगसम है नहीं, इनका आकार समान है, आकार समान है नहीं, आकृति समान है, आकृति समान है, हाँ आकृति समान है, लेकिन आकार नहीं समान है। शेप इनका इक्वल है भाई, शेप मतलब त्रिभुजाकार है दोनों, ठीक है। भैया प्रिंस पटेल आपका इंटरनेट नहीं चल रहा बाबू, अपना इंटरनेट चेंज मतलब सही करो, या फिर आप सेटिंग में जाके क्वालिटी बदल लो वीडियो का बाबू, ठीक है। सेटिंग में जाके क्वालिटी चेंज कर लो, हमारी तरफ से फुल एचडी दिख रहा है, आपका इंटरनेट धीमा है, इस वजह से आपको थोड़ा समस्या हो रही है, इंटरनेट आपका तेज नहीं है। हाँ चलो अब चलें आगे बढ़े हम लोग, समझ में आ गया ना। तो अब हम देखेंगे कि ये सर्वांगसम त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं। भाई ये तो दो त्रिभुज के लिए हो गया, अगर हम दो से अधिक त्रिभुज की सर्वांगसमता की बात करें तो कितनी कंडीशन होती है, अब हम उसके बारे में बात करेंगे। आप मुझे ये बताओ, क्या आप जानते हो, जैसे आपने सुना होगा भुजा कोण भुजा सर्वांगसमता, भुजा भुजा कोण सर्वांगसमता, हाँ ऐसा सुने हो? देखो अब त्रिभुज के प्रकार की बात नहीं हो रही यहाँ पे। आरती मौर्य जी मैं आपका कमेंट देख पा रहा हूँ। चलो अब इधर साइड में देखो क्या है, इधर साइड में आप लोग ध्यान से देखो क्या है। हाँ अब हम बात करेंगे कि कॉन्ग्रुएंस जो होते हैं उनके कितने रूल होते हैं, वो कितने कितनी स्थिति में कॉन्ग्रुएंस हो सकते हैं। मतलब जैसे अगर कोई दो त्रिभुज है, उनकी भुजा भुजा बराबर है, दोनों त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर हैं, एक कोण बराबर है, तब त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं। अगर किसी दो त्रिभुज के तीनों भुजाएं बराबर हैं तो सर्वांगसम होते हैं। अगर एक कोण दो भुजा बराबर है तब भी सर्वांगसम होते हैं, दो भुजा एक कोण बराबर है तब भी सर्वांगसम होते हैं। इस तरह से ढेर सारे रूल होते हैं। चलो मैं आपको ये सारे रूल बता दे रहा हूँ, ठीक है। You can do it. आपका <laughs> कहते हैं ना, पहले कान न टोवे कौआ पहले हड़ावे, तो वही आधा मतलब कहावत आपके ऊपर है, थोड़ा सा लागू हो रही। You can do it. आप अपना कैमरा चेक करिए पहले, आपका इंटरनेट सही नहीं है, ठीक है। कैमरा हमारा ठीक है, आपका भी ठीक है, आपका इंटरनेट ठीक नहीं है। अपना इंटरनेट आप चेंज कर लो थोड़ा सा, मतलब वीडियो की क्वालिटी सही कर लो, बस अच्छा दिखेगा। चलिए हाँ तो अब हम क्या बात करते हैं, अब लिखो आप लोग criteria for congruence of triangle, त्रिभुज के सर्वांगसम होने की शर्तें। हेडिंग डालो हिंदी में आप लोग, त्रिभुज के सर्वांगसम होने की शर्तें। मैं इसको इंग्लिश में लिख दे रहा हूं, लिखो भैया। ये भिगो दिया कोनो का यार, बहुत नालायक टाइप के हैं यहाँ पे हमारे कुछ लोग हैं, उनको मैं क्या कहूँ। लिखो criteria for congruence of triangle. हाँ भैया चलो लिखो पहले, C R I T E R I A, criteria for congruence. Hindi में लिखो त्रिभुज के सर्वांगसम होने की शर्तें, ठीक है, ऑफ ट्रायंगल। देखो मैं अक्सर हिंदी में ही पढ़ाता हूं, लेकिन मैं इंग्लिश में इसलिए लिख देता हूं जिससे कि बच्चों को समझ में आए, ठीक है। आरती मौर्य जी आप पढ़ाई करिए, ठीक है, यू कैन डू इट, सब कुछ ठीक है भैया। देखो डीएफएलआर मैं जल्दी ही ले आऊँगा, डीएफएलआर कैमरा आने वाला है, आपकी ये भी शिकायत दूर हो जाएगी, लेकिन बस हमें कुछ दिन और दीजिए। आपसे निवेदन है अपना विश्वास बना के रखिए और देखते रहिए। चलिए, इनके कितने शर्तें होती हैं त्रिभुज के सर्वांगसम होने की शर्तें। देखो नहीं समझ में आएगा बता देना। आ, पहली शर्त है बच्चा यस ए एस। इसका मतलब क्या है कोई बताएगा कमेंट करके? रेडी, जल्दी बताओ। आरती मौर्य जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको, और अगर आपके मन में कोई और भी सवाल है तो आप बताइए। देखो इसका उत्तर किरण मौर्य का आ गया। सचिन कुमार बच्चा कक्षा सात का नहीं होता है, अब प्ले लिस्ट में जाके पढ़ लो बाबू, ठीक है। अगला है यस यस यस, हाँ ए एस ए, इसमें एक और है ए ए एस एंड एक है आर एच एस। ये आपकी कंग्रुएंस होने की पांच कंडीशन है। कितनी कंडीशन है? फाइव कंडीशन है कि जब दो ट्रायंगल कंग्रुएंस होंगे, जब दो त्रिभुज क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे, तो उनकी पांच कंडीशन है। कितनी है? पांच कंडीशन है। जैसे हम सबसे पहले बात करते हैं किसकी, पहले इसका मतलब समझ लो, इसका मतलब क्या है। इसका मतलब बच्चा लिखो साइड एंगल साइड, जिसे बोलते हैं हिंदी वाले लिख लो भुजा कोण भुजा। फटाफट इसे लिखो कॉपी में, तभी मजा आएगा, नहीं मजा नहीं आएगा। ऊपर हिंदी में लिख लो त्रिभुज के सर्वांगसम होने की शर्तें, त्रिभुज की सर्वांगसम होने की शर्तें। चलो ठीक है, बहुत अच्छे अजय कुमार यादव जी, वेरी गुड। शिवानी यादव बहुत बहुत धन्यवाद, करेक्ट बिल्कुल। ये है साइड साइड साइड।
समझो, साइड एंगल साइड का मतलब है कि जब किन्हीं दो त्रिभुज की दो भुजाएं और एक कोण एक दूसरे के बराबर होंगे तो वो सर्वांगसम होंगे। साइड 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 का मतलब है कि दो दिए गए त्रिभुज में या दो से अधिक त्रिभुज में सभी भुजाएं बराबर होंगी, आपस में सभी भुजाएं बराबर होंगी तो क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे। ए एस ए का मतलब हुआ बच्चा, इसका लिख लो, इसका मतलब है भुजा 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 भुजा। देखो ऐसा क्यों पता है, क्योंकि साइड की इंग्लिश भुजा होती है, साइड की इंग्लिश भुजा होती है और एंगल का मतलब कोण होता है, बस। ठीक है भैया, क्या बताऊं मैं तुमको, क्लास टेन वाले बच्चे पढ़ना नहीं चाहते, मेरा मन नहीं करता उनको पढ़ाने का, क्योंकि वो लोग संख्या में जुड़ते ही नहीं यार। कक्षा दस वाले पाँच आठ जुड़ते हैं, तो वहीं हमारे कक्षा नौ वाले जो प्यारे प्यारे बच्चे हैं ये तीस चालीस पचास जुड़ते हैं, तो मैं क्यों पढ़ाऊँ। लेकिन हाँ, पढ़ाता हूँ कक्षा दस वालों को सुबह आठ बजे और दोपहर दो बजे, मैंने उनका दो टाइम अभी निकाला है, लेकिन मैंने देखा एक भी टाइम पे वो अच्छे से नहीं जुड़ते हैं, एक भी टाइम पे आप लोग सही से नहीं जुड़ते हो। तो मैं अभी सुबह ही पढ़ाऊंगा, दोपहर में नहीं पढ़ाऊंगा अभी, अभी मैं सुबह ही पढ़ाऊंगा। एंगल साइड एंगल, कोण भुजा कोण, इसका मतलब है एंगल एंगल साइड। भाई लिखो, सभी लोग लिखो। आ, मैं लिख रहा हूं तो क्या मैं बेवकूफ़ थोड़ी हूं, तुम लोग लिखो इसको, कोण कोण भुजा। इसका मतलब है कि जो त्रिभुज सर्वांगसम होंगे, चाहे वो दो हैं तीन हैं जितने भी हैं, उनमें से दो दो कोण बराबर होंगे और एक भुजा बराबर होगी, तब सर्वांगसम होंगे। ठीक है, छोटू लिख रहे हो, रामफूल गौड़, दुर्गेश सोनी, किरण मौर्य, शिवानी यादव, आरती, आरती जी फोर्थ सेमेस्टर का मैथ पढ़ा दीजिए फिर से। आरती जी आप प्लेलिस्ट में क्लास है, जाके पढ़ लीजिए ना, काहे को परेशान किए। प्लेलिस्ट में वीडियो है ना, ऐसी बात तो नहीं कि नहीं है, जाके पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत हो तो बताइए। इसका मतलब बड़ा खतरनाक होता है। आर एच एस जो होता है ना, ये समकोण पे ही लागू होता है, right angle hypotenuse side, right angle, right angle, right R मतलब राइट एंगल, हाइपोटोनियस, हाइपोटेनियस मतलब क्या होता है पता है? आ, यार ये बड़ा गड़बड़ इंग्लिश है, मुझे इंग्लिश कम आती इस वजह से मुझे दिक्कत भी होती है। हिंदी में जानो, हाइपोटेनियस मतलब कर्ण होता है, हाइपोटेनियस साइड। इसका मतलब हुआ कि समकोण कर्ण और भुजा। क्या हुआ? समकोण कर्ण और भुजा, ठीक है, ओके। देखिए किरण मौर्य ने एक डिस्क्रिप्शन भी बता दिया है, बहुत अच्छी बात है। चलो, समकोण कर्ण भुजा, अब हम एक एक को एक्सप्लेन करेंगे। अभी तक तो मैंने देखा कि कितनी कंडीशन में दो त्रिभुज या दो से अधिक त्रिभुज सर्वांगसम हो सकते हैं, तो वो कंडीशन पांच है। A S A S, S S S, A S A, A A S, R H S, ये फाइव कंडीशन है जब कोई भी दो या दो से अधिक त्रिभुज कॉन्ग्रुएंस हो सकते हैं। This is the five condition या five criteria for congruence of triangle. Note करिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद हम आगे चलते हैं, ठीक है। आरती जी बताइए कहाँ बुक में का क्वेश्चन नहीं है, आप नंबर पे संपर्क करिए, ठीक है। नंबर दिया गया, कल दिन में सर से संपर्क करिए, वहाँ पे आपको बताएंगे कैसे क्या करना है, और भी बहुत सारे तरीके हैं, आप पढ़ सकते हैं। नोट कर लिए, मिटा दूं मैं इसको, इसको मैं मिटा दूं, मिटा दूं ना, तो इनको एक एक डिस्क्राइब करना है। आप लोग क्या कह रहे हो, मैं आज डिस्क्राइब कर दूं तो बहुत टाइम हो जाएगा यार। देखो आज आप लोगों ने संख्या जोड़ा है, मुझे पता है बहुत से बच्चे आ गए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। इसी तरह आप और बच्चे लेके आओ, फिर हम एक घंटे पढ़ाएंगे, पूरे के पूरे एक घंटे पढ़ाएंगे। आप लोग कम से कम पचास बच्चे तो पूरा करो ना यार। जो भी आपके साथी लोग हैं, आपके साथ पढ़ते हैं, चाहे उनके मम्मी पापा आपके संपर्क में हैं, अंकल आंटी लोग या भैया भाभी दीदी कोई भी, आप उनसे बोल दीजिए कि PVRstudy चैनल पे शाम को सात बजे से लाइव चलती है, बिल्कुल फ्री। और ये भी है कि आपका नाम भी बोला जाता है, हाँ आपका नाम भी बोला जाता है, हाँ ठीक है। हाँ कितना लिखा मैंने, ऐसे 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 नहीं लिखा का, नहीं नहीं नहीं, भुजा भुजा और कोण, ऐसा तो कुछ नहीं है हमारे समझ से, ठीक है। जो था मैंने आपको बताया। चलिए तो फिर क्या करें हम लोग, आज की क्लास यहीं पे बंद कर दें। आप लोग कल फिर से जुड़ना, ठीक है, इसी टाइम पे, इसी टाइम पे जुड़ना। जैसे पचास बच्चे हो जाते वैसे क्लास का टाइम हम एक घंटे कर देंगे। अभी हम आधे घंटे पढ़ा रहे हैं, सिर्फ आधे घंटे। जैसे ही बच्चे पचास जुड़ने लगे वैसे हम इस क्लास का टाइम एक घंटे कर देंगे, पूरा एक घंटे। और फिर बहुत ही मस्त क्लास होगी। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ आओ। एक बात आप और सुन लो, डेली क्लास के लिए आप सभी बच्चे टेलीग्राम ऐप जरूर डाउनलोड करो, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर से आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कर लीजिए अगर आपके मोबाइल में नहीं है। डाउनलोड करने के बाद अपना अकाउंट बना लो, जैसे व्हाट्सएप बनाते हो उसी तरह से। और उसके बाद वहाँ पे सर्च करना लिख के टेलीग्राम पे ऊपर सर्च का ऑप्शन आता है, जैसे यूट्यूब में सर्च करते हो।
PVRstudy लिख के सर्च करना, PVRstudy स्पेलिंग लिख लो, नोट कर लो, फिर चैनल मिल जाएगा, वहाँ पे ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, एक बार टच करोगे तो ज्वाइन कर लेना। उसमें आज तक की सारी क्लास भेजी गई है, सब कुछ भेजा गया जो अभी तक पढ़ाया गया है, वहाँ आप जाके पढ़ सकते हो, ठीक है। हाँ, ये क्लास संडे को नहीं होती लाइव, बाकी हर दिन होती है। इसमें कोई पूछने वाली बात नहीं कि कल आओगे कि नहीं आओगे, परसों आओगे कि नहीं आओगे। अगर कोई समस्या ना हो जाए इंटरनेट वगैरह की, तो ये क्लास हर दिन लाइव होती है, सिर्फ संडे को नहीं होती बच्चा, या कोई त्यौहार वौहार आ जाए छुट्टी वाला तब नहीं होती है, बाकी हर रोज होगी। एक काम और भी कर सकते हो, जिनको कोई ज़्यादा दिक्कत है वो इस नंबर पे अपना नाम, क्लास का नाम और अपने ज़िले का नाम लिख के व्हाट्सअप कर देंगे तो उनको व्हाट्सअप के ग्रुप में भी जोड़ दिया जाएगा। लेकिन व्हाट्सअप में सारी क्लास नहीं मिलती। अगर सारी क्लास और फ्री में और अच्छे से पढ़ना है तो टेलीग्राम में ज़रूर ज्वाइन करिए, टेलीग्राम, ठीक है। कोई मैथ का क्वेश्चन पूछना है आप कमेंट करोगे यूट्यूब पे, क्योंकि व्हाट्सएप पे हम कोई सवाल नहीं बताते हैं, व्हाट्सएप का हम जवाब नहीं देते हैं, व्हाट्सएप का जवाब हमारे मित्र लोग देते हैं, तो वो लोग मैथ नहीं पढ़ाते हैं, उन लोग को मैथ नहीं आता है, तो वो लोग आपको आंसर नहीं बताएंगे, ठीक है। वो लोग आपको क्या करेंगे, सिर्फ बताएंगे क्लास कब चलती है, कैसे पढ़ोगे, कैसे क्या करोगे, इतना बताएंगे बस। इसलिए आप सवाल वीडियो में कमेंट करो, सारे लिंक के लिए टेलीग्राम ज्वाइन करो और चैनल सब्सक्राइब करके रखो। बने रहो हमारे साथ।